तो इस कार मैंना brake oil leak हो रहा था तो उसके लिए मैंने इस master cylinder को खोला है क्योंकि यहीं से brake oil leak हो रहा था ठीक है तो उसी वीडियो का इस 2nd part है इसमें मैं इसके master cylinder उसको replace करूँ है लेकिन इसमें एक चीज है नहीं दो पीछे और नहीं मिली तो मैं क्या करोंगा ना जो और इंग होती है पुराने वाले की निकालूंगा इसकी जो इन पहले चैक कर लेता हूं लगाने से पहले क्योंकि बहुत इंपोटेंट होती है इसको लगा सकते हैं वह से तो हर वार आप लगाने से पहले पूरान से पहले पुरान से परी में में की था बैठे वे होता है वो ग्रॉमेट से आपको खीजना पड़ेगा तब निकलेगे उससे पहले मैं आपको दिखा आता हूं इसके अंदर इसकी कंडीशन है वो कैसी इसमें पूराना जो इखटा हुआ और तो इसको साब भी हमें करना पड़ेगा ठीक है नया लाते तो कोई प्र इसको थोड़ा शेक करूंगा ताकि जिससे पूरा भूम जाए उसके बाद में इसको निकाल दूँगा इससे क्या होगा जितना भी कुछ रह गया था कपड़े से साफ करने से वह सारा इसमें निकल जाएगा मतलब निकल जाएगा ऑल्मोस्त मैं इसको क्लीन करने वड़ी उसको भी करते हैं तो इसको ले जोंग करना मास्टर सिलेंडर उसको भी खराब कर का ठीक है तो इसको अच्छे से अधोлек एगर्या निकाल लेना यह निकले है पिर जर्वार करना है उसमें इसके बाद आपको रिजरवायर को मास्टे सिलेंडर पर प्रेस करने मैं दबाने उपर से अच्छे से ठीक है थोड़ा हाड लिए दबेगा लेकिन यह अच्छे से फीड हो जाए उसके बाद अब क्या करना है यह मैं इसको बहुत अठीच में अच्छे से क्लीन कर लिए कई से बीचया पहने नएवाले मास्टर सिलेंड है इसको हमें इंस्टॉल करना बहुत आसान है तो आप क्या करना है इसको यहां पर अच्छे से लगाना देख़िए जैसे विसको लगाना बहुत ज्यादा आसान कोई भी आप आप अगर दिखा लेधिशने हुआ ठीज है निकाल लेटे ले अब क्या करना है यहां पर break line लगा लेंगे, break line यहां पर बहुत आपको ध्यान से लगाने पड़े, क्योंब कि metal lines होते हैं. अगर ईहन्की चूरी एक बार तेड़ी चले गए लिए करने लग सकते हैं फिर एक बार यह लीक कर गई या पिर इनकी चूरी खराब हो गई फिर आपको इमेटर लाइंग की जीज करनी पर बहुत ध्यान से आप लगाना ठीक है इनको पहले हाथों से कस लेना अच्छे से हें करूंगा एक चीज मैं आपको बता दे रहा हूँ लेखिए अगर ओपन एंड स्पैनर किसी भी नट या बोल पर धीला चल रहा है तो उसको आप यूज मत किजे ओपन एंड स्पैनर को हमेंसा टाइट ली जाना चाहिए तो उससे आप एंशूर हो जाएंगे कि आपके जो बो भी लीकेज ना हो और वह तूटे भी नहीं डैमेज भी नहीं हो अगली बार कभी हमें खोलने की जरुवत पड़े तो और अगर बाद में ब्रेक ओल डालने के बाद वह लीक करें तो आप उनको थोड़ा बहुत और टाइट कर सकते हैं ठीक है तो ब्रेक औल मैंने अच्छ हृबर लीकेजनी आ खाला है एक लेमन वानी बार दो आप पर रपस खाली कर रहें तो आप और आप पूरी यह रहर लेगी तो आगर मान लिए किसी लाइन में जाद एयर है आपके लिए से पहले फिलपयक तो आपके लिए बहुत ज ‫ Congress करतेधे हैंगे होसकता हैतनı से बत्न देदर वरना उसे छाएंगे तो दुबारे से आपको फिर से वही प्रॉसेस रिपीट करनी पड़ेगी तो यह चीज का ध्यान रखने रुबागी है महाँ पर मैंने सब कुछ कर लिया ब्रेक भी अच्छे से आने लगने ब्रेक लाइन में भी कोई एयर नहीं है यह आप पता कर सकते हैं आपके जो पैडिल होता हुँ वहाँ CG नहीं पता चल सकता और ब्रेक को आपको चेक कर लें ठीक है तो यह सारी प्रॉसेस हो गयी है अगर अच्छी लगी तो आप चैनल को जाएं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और मिलते हैं नेक्स वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर